भारत में सबसे ज्यादा माथा टेकने वाला मंदिर तिरुपति बालाजी कहा जाता है। हर साल यहाँ लाखों भक्त दर्शन के लिए आते हैं। भारत में और मंदिरों की तुलना में यहाँ सबसे ज्यादा चमत्कारी और रहस्यमय चीजें देखने को मिलती है। तिरुपति बालाजी मंदिर के मान्यता अनुसार भगवान बालाजी अपनी पत्नी पद्मावती के साथ तिरुमाला में रहते थे। यह दुनिया का एकमात्र मंदिर होगा जहां आपके पास देने के लिए अगर कुछ न हो तो आप आपके केश यानी कि बाल दान कर सकते हैं। पर इस मंदिर के कुछ ऐसे भी रहस्य हैं जिन्हें जानकर आप हैरान हो सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, जान लेते हैं तिरुपति बालाजी मंदिर के सबसे बड़े रहस्य और वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। नंबर एक, कहा जाता है तिरुपति बालाजी मंदिर के भगवान वेंकटेश्वर स्वामी की मूर्ति पर जो बाल है वो उन्हीं के असली बाल है। यह बाल कभी भी बिखरते नहीं और हमेशा मुलायम रहते हैं। और यह भी कहा जाता है कि इसके पीछे का कारण यह है कि यहाँ पर साक्षात स्वयं भगवान वेंकटेश्वर निवास करते हैं। नंबर दो, तिरुपति बालाजी मंदिर में जाने वाले भक्तों की यह मान्यता है कि भगवान वेंकटेश्वर की मूर्ति पर कान लगाकर ध्यान से सुनने पर समुद्र की लहरों की आवाज आती है और यही कारण है कि जिसके कारण भगवान वेंकटेश्वर की मूर्ति हमेशा गीली रहती है। नंबर तीन, तिरुपति बालाजी मंदिर के मुख्य प्रवेश द्वार के दाहिने द्वार के बाजू में एक छड़ी है। इस छड़ी के बारे में कहा जाता है बचपन में भगवान बालाजी को इस छड़ी से मार खानी पड़ी थी और उस वक्त भगवान बालाजी की थोड़ी पर मार लगी थी। इस वक्त से लेकर आज तक प्रत्येक शुक्रवार के दिन भगवान बालाजी के थोड़ी पर चंदन का लेप लगाया जाता है जिससे उनकी जख्म कर घाव बढ़ जाए। नंबर चार, इस मंदिर में एक दिया हमेशा जलता रहता है। आप कभी तिरुपति मंदिर जाएंगे तो यह दिया आपने जरूर देखा होगा। इस दिए में कभी भी तेल या घी नहीं डाला जाता, फिर भी यह दिया हमेशा जलता हुआ रहता है। इस बात को कोई नहीं जानता यह दिया कब और किसने लगाया है। नंबर पांच, भगवान बालाजी के मंदिर में जाने के बाद आप तहखाने में जाकर मूर्ति को देखोगे, यह मूर्ति आपको बीचों बीच दिखाई देगी। अगर आपने यह मूर्ति तहखाने से बाहर आकर देखी तो भगवान बालाजी की यह मूर्ति बाहरी तरफ दिखाई देगी। है ना खास रहस्य। नंबर छह, श्री भगवान बालाजी के हृदय में माता लक्ष्मी वास करती है। यह बात तब समझ में आती है जब वह बृहस्पतिवार भगवान बालाजी का पूर्ण श्रृंगार निकालकर उन्हें स्नान कर चंदन का लेप लगाया जाता है। यह चंदन का लेप निकालने पर हृदय पर लगे चंदन से माता लक्ष्मी की छवि उभर कर आती है। इसलिए कहा जाता है कि भगवान बालाजी के हृदय में माता विराजमान है। नंबर सात, भगवान बालाजी की मूर्ति को हर रोज नीचे के हिस्से में धोती और ऊपर के हिस्से में साड़ी से सजाया जाता है। इसका यह कारण है कि यह यहाँ की मान्यता अनुसार भगवान बालाजी के अंदर माता लक्ष्मी का रूप समाया है, इसलिए भगवान बालाजी को धोती और सदी से सजाया जाता है। नंबर आठ, भगवान श्री तिरुपति बालाजी के मंदिर से लगभग तेईस किलोमीटर की दूरी पर एक गांव है। इस गांव में बाहर से किसी इंसान को आने की अनुमति नहीं है, लेकिन यहाँ के लोग बड़े नियमों को पालने वाले हैं। कहा जाता है कि भगवान बालाजी को चढ़ने वाला फल, दूध, दही और घी यह सारी चीजें इसी गांव से लाई जाती है। गांव की महिला केवल सिए हुए कपड़े ही पहनती है और बड़ी श्रद्धा पूर्वक यह सामग्री भगवान बालाजी के लिए बनाई जाती है।
नंबर नौ, देखा जाए तो भगवान बालाजी की मूर्ति एक खास पत्थर से बनाई गई है, लेकिन फिर भी यह मूर्ति दिखने में जीवंत लगती है। इस मंदिर के वातावरण को ठंडा रखा जाता है, फिर भी भगवान बालाजी को गर्मी हो जाती है और इसी कारण उनके बदन से पसीने की बूंदें दिखाई देती है और मूर्ति की पीठ भी गीली हो जाती है। तो यह थे भगवान बालाजी के मंदिर के चमत्कार और रहस्य जो आपने शायद ही सुने होंगे या देखे होंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही दूसरे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए।